चमक उठेगी जिंदगी या डूबेगा किस्मत का सितारा। बनेगी हर बात या बिगड़ जाएँगे काम। धन दौलत में खेलेंगे आप या होगा कर्ज से जीना मुहाल। आपकी कुंडली का मंगल किस भाव में देगा क्या फल?
नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Tak, आपके साथ हूँ मैं नेहा। Kundli Mein Mangal की दशा, जी हाँ, आज अपनी इस खास पेशकश में हम बात करेंगे कि कैसे कुंडली में 12 भाव में मंगल की चाल जातक के जीवन की दशा और दिशा दोनों का निर्धारण करती है। किस घर में बैठा मंगल जातक को धन, मानस, प्रतिष्ठा दिलाता है, तो कब मंगल की स्थिति जातक के लिए मुश्किलों का अंबार लगा देती है। और आपकी हमारी दुविधा को दूर करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं ज्योतिषी अजय गौतम जी। अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी।
तो सबसे पहला सवाल मेरा आपसे यही होगा कि कब हम जाने कि कुंडली के पहले भाव, भाव में अगर मंगल स्थित है तो उसकी चाल कैसी होगी और हमारे जीवन पर प्रभाव क्या पड़ेगा?
देखिए, मंगल ग्रह की बात करें तो ज्योतिष शास्त्र में उसका बड़ा महत्व माना गया। मंगल जिसे ऊर्जा, जिसे साहस, करेज का जिसे हमेशा सूचक माना गया, वो मंगल जिसके बारे में शास्त्र में कहा गया, धरणी गर्भ संभूतम विद्युत तेज समप्रभम कुमार शक्ति हस्तम च मंगलम प्रणमाम्यहम। उसी मंगल की बात करते हैं मित्रों की अगर मंगल की स्थिति पहले घर में अगर आपकी कुंडली के होती है तो उसका क्या होता है। वह जातक जिनकी कुंडली के पहले भाव के अंदर मंगल बैठा हो, ऐसे जातकों को उम्र के 28 वर्ष के बाद वो अच्छे फल देता है। जातक अच्छे स्वभाव वाला, सच्चा और अमीर बनने के योग उसके बनते हैं। उसे सरकार से सहयोग मिलता है। कम मेहनत करने के बावजूद शत्रुओं पर विजय हासिल वो कर सकता है। जातक शनि से संबंधित व्यवसाय जैसे लोहा, लकड़ी, मशीनरी आदि के माध्यम से खूब धन अर्जन करता है और शनि और मंगल की युति के कारण जातक को शारीरिक कष्ट भी झेलना पड़ सकता है। ऐसे में मुफ्त के उपहार या दान उसको स्वीकार नहीं करने चाहिए। बुरे कामों और झूठ से उसको बचना चाहिए।
तो ये आपने पहले भाव का फल बता दिया, अब दूसरे भाव की बात कर लेते हैं, इसमें क्या फल मिलेगा?
जी देखिए, दूसरा जो भाव के जो जातक है, मंगल की स्थिति अगर दूसरे भाव में होती है तो जान लीजिए बंधुओं आपकी कुंडली में क्या हो सकता है। दूसरे भाव का जो मंगल है आमतौर पर अपने माता पिता की बड़ी संतान जो होती है उनके उसमें होता है।
इसमें घर का मंगल जो होता है वो जातक को ससुराल से धन का लाभ करवाता है, लेकिन ऐसा जातक दूसरों के लिए विष के समान भी होता है। दूसरे भाव में मंगल कहने के कारण जिह्वा पे कंट्रोल नहीं होता। दूसरे घर में बुध के साथ स्थित मंगल जातक की इच्छा शक्ति को भी कमजोर बना सकता है। चंद्रमा से जुड़ा हुआ व्यवसाय मित्रों आपको करना चाहिए, उसमें आपको सफलता मिलती दिखाई देती है। बहते हुए जल के अंदर आप रेवड़ियों का प्रवाह कर दीजिए, साथ में मूंग के, के जो मूंगा जो होता है, मूंगा में जो गणेश जी की प्रतिमा बनती है कॉरल के अंदर, उसको अपने मंदिर के अंदर स्थापित करिए। लाल वस्त्र में मसूर की दाल बांधकर दान कर दीजिएगा, देखिएगा जो आपके जितने भी दुष्प्रभाव हैं द्वितीय घर के वो दूर हो जाएंगे।
तो एक एक करके हम सभी भावों की बात कर रहे हैं। पहले दूसरे भाव की बात हो चुकी है, अब बढ़ते हैं तीसरे भाव की ओर।
जी जी। देखिए जो तृतीय भाव है उसके लिए बंधु समझिए, तृतीय भाव में मंगल की स्थिति, उपस्थिति या योग क्या फल देता है। मंगल और बुध से प्रभावित भाव होता है तृतीय भाव। ऐसे में जातक को भाई बहनों का सुख तो प्राप्त होता ही है, ऐसे जातक दूसरों के लिए लाभकारी भी होते हैं, लेकिन स्वयं को लाभ नहीं मिलता। जो भी प्रयास वो कर ले, अपनी विनम्रता के कारण जातक लाभान्वित होता है, पुरस्कृत होता है। जातक की शादी के बाद जातक के ससुराल वाले अमीर और, और अमीर होते जाते हैं, यानी स्वयं के कारण अपनी ससुराल पक्ष को फायदा देते हैं। ऐसे जातक रक्त संबंधित बीमारियों से पीड़ित रहने का योग भी बनता है। नरम दिल वाले उनको रहना चाहिए और किसी भी प्रकार के अहंकार से उनको बचना चाहिए। समृद्धि प्राप्त करने के लिए भाइयों से संबंधों को अच्छा रखना बहुत जरूरी है। और बाएं हाथ में अगर आप चांदी की अंगूठी पहन लेते हैं तो मित्रों दुष्प्रभाव दूर होंगे और आपके शुभ प्रभाव बढ़ते जाएंगे।
और इससे पहले कि हम चौथे भाव की ओर बढ़ें, आपसे मेरा सवाल ये होगा कि हनुमान चालीसा का पाठ ये किस तरह से उपयोगी होता है ऐसे में?
जी। देखिए, जैसे ना से रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा, संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन कर्म वचन ध्यान जो लावे। यानी मंगल ग्रह का संबंध हनुमान जी से भी माना गया है। और हनुमान जी की जो राजो राम जो हमारे यहाँ कहा गया हनुमान चालीसा की जो चालीस चौपाई है, हर चौपाई का संबंध मंगल से और ज्योतिष की बारह राशियों से है। और को जितने भी जो बारह राशियों के लोग हैं वो अपनी अपनी चौपाई का या पूरी हनुमान चालीसा का वो पाठ करें तो निश्चित तौर से मंगल से जुड़े हुए जितने भी दुष्प्रभाव हैं वो दूर होंगे और मंगल के कारण उनको जो धन संपदा, आरोग्य, धन धान्य की वृद्धि होगी उसके अंदर उत्तरोत्तर वृद्धि होगी।
जी चलिए अब बात कर लेते हैं चौथे भाव की, इसके क्या प्रभाव देखने को?
देखिए, चौथे घर के अंदर अगर बात करें, चौथा घर समग्र चंद्रमा की संपत्ति है। चौथे भाव में स्थित मंगल चंद्रमा की शीतलता को नष्ट कर देता है और प्रतिकूल प्रभाव देने लगता है। जातक अपने मन की शांति को खो देता है, दूसरों से ईर्ष्या करने लगता है, छोटे भाई से संबंध उसके ऐसे में तनावपूर्ण रहते हैं। ऐसे जातक अपनी माँ, पत्नी और सास पर प्रतिकूल प्रभाव भी डाल सकते हैं।
जातक का गुस्सा उसके विनाश का कारण बनता है। ऐसे में जातक को करना क्या है कि बरगद के पेड़ की जड़ों पर मीठा दूध वो चढ़ा दे और वहां की जो गीली मिट्टी है उसको अपनी नाभि पर लगाए तो आग से तबाही से बचने के लिए, क्योंकि मंगल ऊर्जा और अग्नि का कारण का भी है, अपने घर और दुकान या कारखाने की छत पर चीनी की खाली बोरों को हमेशा रखना उसके लिए उचित रहेगा। हमेशा अपने साथ एक चांदी का चकोर टुकड़ा अवश्य रखिएगा। तो चौथे घर में मंगल की उपस्थिति मांगलिक दोष का भी कारण बनती है, उससे भी आपका निवारण हो सकता है।
चलिए अब पांचवें भाव की ओर बढ़ते हैं, इसके फल की बात कर लेते हैं।
पांचवा भाव देखिए, पंचम भाव जिसे कहा गया संतान संबंधित भाव होता है। पांचवा घर मंगल के मित्र सूर्य का घर होता है, इसलिए इस घर के अंदर मंग-, मंगल बहुत अच्छे परिणाम देता है। सूर्य के साथ कंफर्टेबल फील करता है, उस घर के अंदर उत्तरोत्तर वृद्धि होती है। जातक को पुत्र के द्वारा धन व प्रसिद्धि की प्राप्ति होती है। शुक्र और चंद्रमा का प्रतिनिधित्व करने वाली जो वस्तुएं हैं और उनके जो रिश्तेदार हैं उनके जातक के, के लिए हर तरीके से जो पंचम का जो मंगल है वो फायदा करता है। जातक को पूर्वजों में से कोई ना कोई चिकित्सक या वैद्य हमेशा रहा होता है। जातक की उम्र के साथ उसकी समृद्धि में उत्तरोत्तर वृद्धि भी होने लगती है, लेकिन जो विपरीत लिंगियों के साथ उसके भावनात्मक लगाव और प्रेम जातक के लिए अत्यधिक विनाशकारी होते हैं, क्योंकि वो उन इमोशनली अटैच उनके साथ हो जाता है। इसलिए कहीं ना कहीं विपरीत लिंगियों के कारण उसके जीवन में उथल-पुथल मची रहती है। ऐसे में चाहिए जातक को अपना नैतिक चरित्र अच्छा बनाए रखे। रात को अपने बिस्तर के जो सिरहाने के ऊपर एक बर्तन में पानी भर के उसको जो है रखना चाहिए और सुबह जो है उस पानी को वो किसी गमले में या किसी पेड़ पर वो अगर डाल देता है तो ऐसे में उसके लिए उचित रहेगा। और अपने पूर्वजों का श्राद्ध करना है इस जातक को नहीं भूलना चाहिए। और दुष्प्रभाव को दूर करने के लिए मंगल के एक घर में नीम का पौधा अवश्य लगा लें।
चलिए पांचवें भाव तक बात हो गई, छठे भाव में अगर मंगल है तब क्या होगा?
देख-, देखिए, छठे भाव को रोग ऋण रिपु कहा गया है शास्त्रों में, और छठे भाव का कह जो मंगल होता है वो अपना अलग ही प्रभाव देता है। यह भाव बुध और केतु के प्रभाव में रहता है। दोनों आपस में शत्रु हैं, मंगल के लिए हानिकारक है, मंगल से मिलकर युद्ध करते हैं। इसके लिए इस भाव में सूर्य आपको दोनों ग्रहों से दूर रखता है। ऐसा जातक साहसी, जोखिम उठाने वाला, न्यायप्रिय होता है। बुध से संबंधित वस्तुओं का अगर व्यापार करता है वो जातक के लिए बहुत फायदेमंद होती हैं, लाभकारी सिद्ध होती हैं। अगर सूर्य, शनि और मंगल भी इसी घर के अंदर साथ हो, ऐसा योग बनाते हो तो जातक के भाई, माँ, बहन और पत्नी पर उसका प्रतिकूल प्रभाव भी पड़ता है। बेटे के जन्म के समय मिठाई के साथ नमकीन अवश्य बांटिएगा, खाली मीठा मत बांटिएगा। और पारिवारिक सुख के लिए शनि संबंधित उपाय अगर आप करते हैं और माता-पिता का जो स्वास्थ्य है और दुश्मनों के विनाश के लिए आपको गणेश जी की पूजा करनी श्रेष्ठ रहेगी। गणपति अथर्व का पाठ आप जरूर करिएगा।
चलिए अब बढ़ते हैं सातवें भाव की ओर।
देखिए सप्तम भाव जिसे कलत्र भाव कहा गया, जीवन साथी से जोड़ के जिसको देखा गया, जहां मंगल की उपस्थिति मांगलिक दोष भी बनाती है, ऐसे में समझ लीजिए मंगल की दशा और स्थिति का क्या फर्क पड़ेगा। यदि इस सातवें घर में मंगल है तो शुक्र और बुध के प्रभाव के अंतर्गत आता है, क्योंकि सप्तम भाव पर उनका प्रभाव है जो कि आपस में मिलकर सूर्य का फल देते हैं। यदि मंगल सातवें भाव में हो तो जातक की मनोकामनाओं को पूर्ण करने का भी कार्य करता है। धन संपत्ति की प्राप्ति, परिवार में बढ़ोतरी। लेकिन अगर बुध भी मंगल ग्रह के साथ स्थित है तो बुध से संबंधित रिश्तों को लेकर आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता है। ऐसे में घर में चांदी का एक ठोस टुकड़ा आपको रखना चाहिए। हमेशा बेटी, बहन, भाभी और विधवाओं को मिठाई आपको भेंट करनी चाहिए, ताकि आपके जीवन के अंदर सप्तम का मंगल जो है वो वास्तव में मंगल कर पाए।
आठवें भाव की अब बात कर लेते हैं। आठवें भाव में किस तरह के फल की प्राप्ति?
जी देखिए, अष्टम भाव है उसको आयु से भी जोड़कर देखा जाता है, इसलिए अष्टम भाव में जो स्थिति है मंगल की उसको समझ लेना चाहिए मित्रों। क्या है, मंगल और शनि के संयुक्त गुणों से प्रभावित होता है अष्टम भाव। इस घर में कोई ग्रह अच्छा नहीं माना जाता। यहाँ स्थित मंगल ग्रह जातक के छोटे भाई पर प्रतिकूल प्रभाव डालता है। ऐसे जातक लाभ या हानि की चिंता ना करते हुए अपनी योजनाओं पर अडिग भी रहते हैं। विधवाओं को आशीर्वाद प्राप्त करना आपको चाहिए अगर इसका आप दोष दूर करना चाहते हैं। और गले में एक चांदी की चेन अवश्य पहनिएगा। तंदूर की बनी हुई मीठी रोटी जो है श्वान, कुत्तों इत्यादि को आप डाल दीजिए। भोजन रसोई घर में ही बैठकर आप करिएगा। धार्मिक स्थानों में चावल, गुड़ और चने की दाल आपको भेंट करना उचित रहेगा। किसी भी मिट्टी के बर्तन में देसी खांड को भरिए और उसे शमशान भूमि के पास जाके दफना दीजिएगा। आठवें घर के मंगल के दुष्प्रभाव दूर होंगे।
तो आपने देखा किस तरह से मंगल जब भी किसी भी भाव में स्थित होता है तो मंगल कैसे आपकी दशा और दिशा निर्धारित करता है। कुछ तो कुंडली में अगर है मंगल दशा तो कैसे ये आपके जीवन की दशा और दिशा बदलती है, ये आज अजय गौतम जी आपको बता रहे हैं। नौवें भाव की बात कर लेते हैं।
जी
नौवें भाव में अगर मंगल विराजमान है तब किस तरह से जीवन में प्रभाव देखने को मिलेगा?
देखिए, जो नवम भाव है नैसर्गिक रूप से उस मंगल के मित्र बृहस्पति का होता है और इस भाव में मंगल ग्रह बड़ों का आशीर्वाद और मदद दिलाकर जातक के लिए हर तरीके से अच्छा ही साबित होता है। जातक के भाइयों की जो पत्नियां हैं जातक के लिए हमेशा भाग्यशाली रहती है, उनका स्नेह और आशीर्वाद हमेशा मिलता है। भाइयों के साथ एक संयुक्त परिवार में रहने पर जातक के सुख में वृद्धि होती है। जातक अपनी उम्र के अट्ठाईसवें वर्ष तक एक अत्यंत प्रतिष्ठित प्रशासनिक पदवी प्राप्त करने का संयोग उसका बना देता है। अपने बड़े भाई की आज्ञा को उनको मानना चाहिए। ऐसे जातकों को अपनी भाभी यानी भाई की पत्नी की सेवा अवश्य करनी चाहिए, उनका आशीर्वाद उनको लेना चाहिए। धार्मिक रीति रिवाजों का पालन करना आपके लिए अत्यंत आवश्यक है। धार्मिक पूजा जो है और जितने भी हमारे पूजा स्थल है, मंदिर है, ऐसी जगह पर आपको चावल, दूध और गुड़ का चढ़ाना आपके लिए फायदेमंद रहेगा।
चलिए दसवें भाव की अब बात कर लेते हैं।
दशम भाव देखिए, जिसे कर्म भाव माना गया है, उसमें मंगल की दशा क्या आपके जीवन में महत्वपूर्ण है ये जान लीजिए। इसमें मंगल ग्रह की सबसे अच्छी स्थिति मानी जाती है, क्योंकि यहाँ पर मंगल का उच्च भी, उच्च का भी हो जाता है, दिग्बली भी माना जाता है। ऐसे जातक जन्म के बाद परिवार में धन और समृद्धि बढ़ोतरी को लेकर आते हैं। जातक समाज में मान प्रतिष्ठा को प्राप्त करता है, निर्भीक साहसी बनता है। यदि दूसरे भाव में अगर राहु, केतु, शनि, शुक्र या चंद्रमा ग्रह अगर उससे अगले भाव में होते हैं तो उनसे लाभ में कमी अवश्य आ जाती है, लेकिन तीसरे भाव में अगर कोई भी मित्र ग्रह की स्थिति होती है तो वापस से वो दसवें ग्रह के जो मंगल ग्रह के शुभ परिणाम हैं उन पे उनको भी कहीं ना कहीं कम करता है, प्रतिकूल प्रभाव डालता है। यदि शनि तीसरे घर में स्थित हो ऐसे जातकों के जहां मंगल बैठा है दसवें घर से, तो जातक अपने जीवन के अंतिम भाग में खूब धन और बहुत सारी जमीन जायदाद प्राप्त करता है। मंगल दशम के अंदर हो और पांचवें घर में कोई भी ग्रह ना हो तो चारों तरफ से समृद्धि और खुशियों को वो लेकर आता है। पैतृक संपत्ति और घर का जो है सोना उनको कभी नहीं बेचना चाहिए। और उपाय के रूप में दूध को उबालते समय इस बात का ध्यान रखिएगा कि दूध को उबालते हुए कभी भी वो आग पर ना गिर पाए।
चलिए अब ग्यारहवें और बारहवें भाव की बात कर लेते हैं।
देखिए, बात करते हैं ग्यारहवें घर की। ग्यारहवां घर एकादश भाव है, लाभ का प्राप्ति का भाव माना गया है। यह घर बृहस्पति और शनि ग्रह के से प्रभावी होता है, इसलिए इस घर में मंगल अच्छे परिणाम देता है। यदि बृहस्पति उच्च का हो तो मंगल बहुत अच्छे परिणाम देता है। जातक साहसी और आमतौर पर व्यापारी होता है। पैतृक संपत्ति को कभी भी नहीं बेचना चाहिए। किसी मिट्टी के बर्तन में शहद और सिंदूर रखकर आप देखिए, आपको वो अच्छे परिणाम देगा। बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि, बारहवें भाव की बात करते हैं। बारहवें भाव में हो तो क्या होता है? यदि मंगल बारहवें भाव में हो तो बृहस्पति से प्रभावित होता है, इसलिए यहाँ पर मंगल और बृहस्पति दोनों के अच्छे परिणाम आपको मिलते हैं। यह राहु का भी पक्का घर माना गया है, इसलिए मंगल के यहाँ स्थित होने के कारण राहु का दुष्प्रभाव भी यहाँ नहीं मिलता। करना मित्रों क्या है, सुबह खाली पेट शहद का सेवन आपको करना चाहिए, थोड़ी मिठाई खानी चाहिए और थोड़ा दूसरों को भी देने से जातक को धन की वृद्धि की प्राप्ति होती है और मंगल के कहीं ना कहीं शुभ परिणाम मिलते हैं, दुष्परिणाम दूर हो जाते हैं।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया अजय जी इस तमाम जानकारी के लिए। तो आज आपने जाना कि अगर अलग अलग भाव में अगर मंगल स्थित है तो किस तरह से हमारे और आपके जीवन को प्रभावित करता है। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Tak.